तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अध्याय तीन में आगे बढ़ते हुए आज हम करेंगे इसका उदाहरण पाँच। तो उदाहरण पाँच में हमें प्रश्न में दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्न को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। मतलब ये जो इतना बड़ा आपको प्रश्न दिया गया है ना, इसको हमें करना है प्रतिस्थापन विधि से हल। तो सबसे पहले इस प्रश्न को पढ़ते हैं। इसमें दिया गया है कि आफताब अपनी पुत्री से कहता है कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। यानी सात वर्ष पूर्व का मतलब होता है पहले, मतलब सात साल पहले। और फिर उन्होंने कहा है अब से, अब मतलब होता है वर्तमान, वर्तमान से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। मतलब अभी से यदि देखें तो तीन साल बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। क्या यह मनोरंजक है? इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त करो। देखो सवाल बहुत आसान है, बस ध्यान से समझना। इस सवाल में दो लोग हैं, पहला है आफताब और दूसरा है उसकी पुत्री। ठीक है, अब देखो आफताब और पुत्री दोनों ही सात साल पहले तभी जा सकते हैं जब हमें उनकी वर्तमान आयु पता हो। तो वर्तमान आयु में तभी तो हम सात घटा सकते हैं, तो सात साल पहले जा सकते हैं। और वर्तमान आयु पता होगी तभी हम तीन साल बाद भी जा सकते हैं। अगर वर्तमान आयु जो भी होगी उसमें हम तीन जोड़ेंगे तभी तो हम तीन साल बाद जा सकेंगे। यानी कि चाहे हमें पीछे जाना हो उम्र में या फिर हमें आगे जाना हो, चाहे हमें सात साल पहले जाना हो, चाहे हमें तीन साल बाद जाना हो, हमें वर्तमान आयु पता होनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि अगर व्यक्ति की वर्तमान आयु पता है तो वर्तमान आयु से वो घटा के जितने साल पहले जाना है वो उतने अंक घटा के पीछे जा सकता है, और अगर वर्तमान आयु पता है तो उतने अंक बढ़ा के वो आगे जा सकता है। तो अगर वर्तमान आयु x है, अगर मान लीजिए अगर आफताब की वर्तमान आयु x है तो वो सात साल पहले x माइनस सात हो जाएगी, सात घट जाएंगे उसमें, और तीन वर्ष बाद वो जाएगा तो x प्लस तीन हो जाएगा। कहने का मतलब है कि बिना वर्तमान आयु के हम ना तो सात साल पहले जा सकते हैं और ना ही तीन वर्ष बाद हम जा सकते हैं, यानी तीन साल बाद जा सकते हैं। तो इस सवाल को पढ़ने से हमें ये पता चला कि हमें जब भी आयु का सवाल हो और हमें आयु ज्ञात करनी हो तो हमें सबसे पहले वर्तमान आयु पता होनी चाहिए। अगर नहीं दी गई है तो हम वर्तमान आयु x व y मानेंगे। तो x मानेंगे जो पहले नंबर पे हमें कैरेक्टर दिया गया है, जैसे आफताब हमें दिया गया है तो इसको हम x मानेंगे, और उसके बाद जो पुत्री की वर्तमान आयु है उसे हम y मान लेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि माना आफताब की वर्तमान आयु, और आफताब की वर्तमान आयु हम मान लेते हैं एक्स वर्ष, ये हमने माना, ठीक है। तो नीचे लिखेंगे उसकी पुत्री की वर्तमान आयु, तो इसे हम मान लेते हैं कि ये हो जाएगी बाई वर्ष, ठीक है। तो आफताब की वर्तमान आयु हमने मानी एक्स वर्ष और उसकी पुत्री की वर्तमान आयु हमने मानी बाई वर्ष। अब इस हिसाब से अब हम प्रश्न पढ़ेंगे तो हम लिखेंगे प्रश्नानुसार। तो हमने लिखा प्रश्नानुसार। अब देखो सवाल को पढ़ते जाना है बहुत अच्छे से। सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, ये पहली शर्त है। तो ये फर्स्ट शर्त हम यूज कर सकते हैं कि पहली शर्त, तो हम यहां पे लिखेंगे फर्स्ट शर्त से। पहली शर्त क्या कह रही है कि आफताब कह रहा है कि सात वर्ष पूर्व। अब आफताब सात वर्ष पूर्व जो हो जाएगा तो आफताब की वर्तमान आयु तो एक्स है, तो सात साल पहले माइनस सात हो जाएगा। तो सात साल पूर्व जब आफताब जाएगा तो उसकी पुत्री ऑटोमेटिक ही सात वर्ष पूर्व चली जाएगी, क्योंकि एक व्यक्ति जब सात साल पीछे जाएगा तो उसकी पुत्री भी सात साल पीछे चली जाएगी ऑटोमेटिक, ठीक है, क्योंकि समय में केवल एक ही व्यक्ति पीछे नहीं जा सकता, सभी व्यक्ति पीछे जाएंगे, तो उसकी पुत्री भी सात साल पहले चली जाएगी। तो आफताब कहता है कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे कितना था, मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। तो ये सात, आफताब कहता है कि मैं तुमसे यानी उसकी पुत्री से सात गुनी आयु का था, तो सात का गुणा कर देना है, सात गुनी मतलब सात का क्या हो जाएगा गुणा। तो आफताब कहता है कि मैं तुमसे यानी पुत्री से सात गुनी आयु का था। समझ पा रहे हो ना इस तरीके से। तो देखो कभी भी अगर कोई व्यक्ति समय में पीछे जाता है तो उसके साथ वाला व्यक्ति भी अपने आप पीछे चला जाता है। तो जब हम x माइनस सात लिखेंगे तो हमें अपनी बुद्धि से y माइनस सात ऑटोमेटिक करना है, सवाल में नहीं लिखा है लेकिन हमें करना है, और सात गुनी करना है क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे, तुमसे मतलब पुत्री से सात गुनी आयु का था, यानी पुत्री से सात गुनी आयु का था, तो यहाँ पे सात का गुणा हो गया। अब इसको हम थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो x लिखा है तो x लिख लिया, माइनस लगा है तो माइनस लिख लिया, ये सात लिखा है तो सात लिख लिया, बराबर है तो बराबर लगा दिया। अब देखो सात का गुणा बाई में करेंगे तो कितना हो जाएगा सात बाई, माइनस लगा है तो माइनस, और सात सतैया उनचास हो जाएगा, यानी सात का गुणा सात में, मतलब जहां तक कोष्टक है सात का गुणा इसमें भी होगा, सात का गुणा इसमें भी होगा। अब देखो अब एक्स वाई एक तरफ कर लेते हैं और संख्या संख्या एक तरफ कर लेते हैं। देखो एक्स यहाँ पे लिखा था तो हमने एक्स ज्यों का त्यों लिखा। इसके बाद हम क्या करते हैं कि जो संख्या है ना, संख्या को इस तरफ ले जा रहे हैं तो और बाई को इस तरफ, तो ये जो सात बाई है, ये सात बाई यानी बाई वाला पूरा पद, इसका पक्षांतर इस तरफ करेंगे तो माइनस का सात बाई हो जाएगा।
बराबर है तो बराबर लगा देंगे, माइनस का उनचास लिखा है तो इसको लिखा रहने दो, पहले से लिखा है क्योंकि ये, और ये जो माइनस का सात है ये इस तरफ ले आए तो ये प्लस का सात हो गया, ठीक है। तो एक्स वाई एक तरफ, संख्या संख्या एक तरफ, ठीक है। एक्स था तो एक्स, और ये प्लस का सात वाई था ना, ये इस तरफ आ गया तो माइनस का सात वाई हो गया, बराबर है तो बराबर बीच में रहेगा। अब ये माइनस का उनचास पहले से था और माइनस का सात इस तरफ आ गया तो प्लस का सात हो गया। क्लियर समझ में आ रहा है ना? आगे बढ़ते हैं। अब ये x माइनस वाई ये तो एक दूसरे में घट नहीं सकते तो ये ज्यों का त्यों लिख दिया, बराबर है तो बराबर लगा देना है। इसके बाद देखो उनचास लिखा है, यहाँ पे सात लिखा है तो कितना बचेगा, यहाँ पे आपको वो लिखना है। तो देखो उनचास में से सात घटेंगे तो बयालीस बचेंगे, तो आप यहाँ पे बयालीस लिख दोगे और इसके आगे ये सॉल्व नहीं होगा तो इसे हम समीकरण एक बना देंगे। तो पहली शर्त से पहला समीकरण हमें मिल गया कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। तो सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, तो जो सात गुनी था, सात का गुणा इसमें भी हुआ, सात का गुणा इसमें भी हुआ, तो ये हो गया। फिर एक्स वाई एक तरफ कर लिया, संख्या संख्या एक तरफ कर ली, तो ये हो गया। तो इस तरीके से हमने पहले शर्त से समीकरण एक बना लिया। अब हम अपनी दूसरी शर्त लगाएंगे और बहुत ही ध्यान से देखते रहना है। तो दूसरी हम लिखेंगे सेकंड शर्त से। सेकंड शर्त सवाल में लिखी होगी तो हम सवाल को आगे पढ़ते हैं और लिखेंगे सेकंड शर्त से। तो हमने यहाँ पे देखा, ये देखिए सात गुनी आयु का था, यहां तक पढ़ लिया था ना। अब आगे देखो सवाल, अब से तीन वर्ष बाद, अब तीन वर्ष बाद की बात हो रही है, तो आफताब जब तीन वर्ष बाद जाएगा तो उसकी पुत्री ऑटोमेटिक तीन वर्ष बाद पहुंच जाएगी, मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आफताब कह रहा है कि अब से तीन वर्ष बाद, यानी आफताब की वर्तमान आयु क्या है, एक्स है। इसी तरीके से उसकी पुत्री की आयु कितनी है, वाई है। तो अगर बाद तीन वर्ष बाद, बाद का मतलब प्लस, जैसे अभी आपकी जितनी भी उम्र है, अगर मैं आपसे कहूं कि तीन साल बाद आपकी उम्र कितनी हो जाएगी तो आप उसमें तीन जोड़ लोगे। तो जैसे अभी पंद्रह है तो तीन साल बाद कितनी होगी, अठारह हो जाएगी। इसी तरीके से एक्स है ना, तो ये वर्तमान आयु है, तीन वर्ष बाद क्या हो जाएगी, एक्स प्लस तीन, तो ये वर्तमान आयु हो गई। इसके बाद तीन जोड़ने से ये हो गई तीन वर्ष बाद की आयु। तो जब इसमें तुम तीन जोड़ोगे तो इसमें अपने आप ही तुम्हें तीन जोड़ देना है, क्योंकि एक व्यक्ति समय में आगे नहीं जा सकता, सभी लोग जाएंगे। तो ये पुत्री अपने आप ही तीन गुनी मतलब तीन प्लस हो गई। तो अब ये कहता है आफताब कि मैं तुमसे तीन गुनी आयु का था, ये देखो तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा, तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा, तो मतलब पुत्री से केवल तीन गुनी आयु का रह जाएगा। तो यहाँ पे आप तीन लिखेंगे, जितनी गुनी, देखो पहले मैं बोला था सात गुनी, अब बोल रहा है तीन गुनी, तो बीच में क्या लग जाएगा, बराबर, क्योंकि दो अलग अलग कॉन्सेप्ट है। तो ये हो गया आफताब के लिए, ये हो गया उसकी पुत्री के लिए। तो ये सेकंड शर्त जो है इससे एक इक्वेशन बनी, इसको थोड़ा और आगे सॉल्व कर लो।
ये x लिखा है तो x लिख दिया, प्लस लगा है तो प्लस लिख दिया, तीन लिखा है तो तीन लिख दिया, बराबर है तो बराबर लगा दिया। तीन का गुणा y में भी करेंगे, तीन का गुणा तीन में भी करेंगे। तो सबसे पहले तीन का y में करो तो कितना आएगा, तीन वाई, और प्लस लगा है तो प्लस, और तीन तिरका नौ। अब एक्स वाई एक तरफ, संख्या संख्या एक तरफ, तो x पहले से था तो इसको हमने ज्यों का त्यों लिखा। ये देखो जो प्लस का तीन वाई है ना, इसका पक्षांतर इस तरफ कर लो तो ये माइनस का तीन वाई हो जाएगा, बराबर है तो बराबर लगा लिया। इसी तरीके से यहाँ पे जो नौ लिखा है ना, तो इसको हमने लिखा ज्यों का त्यों, क्योंकि संख्या एक तरफ ही लिखी जाती है। इसके बाद ये जो दूसरी संख्या है ना, ये प्लस का तीन, इसका पक्षांतर इस तरफ करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का तीन। तो आगे बढ़ेंगे तो आएगा x माइनस तीन वाई, अब बराबर लगा है तो बराबर, और नौ में से तीन चले जाएंगे तो आपको मिलेंगे छः, और ये होगी आपके समीकरण नंबर दो हो जाएगा। अब देखो दोनों समीकरणों को प्रतिस्थापन विधि से हम हल करके इसका आंसर निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें प्रतिस्थापन विधि से ही हल करना है। भले ही इसमें लिखा ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए, लेकिन ये इतना इन्होंने जो है एक्स्ट्रा लिख दिया है, जबकि पहले बोला है प्रतिस्थापन विधि से, तो हमें इस सवाल को केवल प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। तो चलिए करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रतिस्थापन विधि से। तो यहाँ पे आपको हेडिंग डाल देनी है। हेडिंग क्या डालोगे, प्रतिस्थापन विधि से। ठीक है, अब प्रतिस्थापन विधि तो मैंने आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप अच्छे से सिखाई है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप पूरी प्लेलिस्ट से देख सकते हो और क्रम अनुसार अध्ययन कर सकते हो। देखो प्रतिस्थापन विधि क्या होती है, पहले दोनों समीकरणों को लिख लेते हैं। तो पहला समीकरण है x माइनस सात वाई और बराबर कितना है, माइनस का बयालीस। ये है अपना समीकरण नंबर एक। और दूसरा समीकरण भी लिख लेते हैं जो कि है x माइनस तीन वाई बराबर कितना है, छः है। ये है अपना समीकरण नंबर दो। अब क्या करना है, प्रतिस्थापन विधि कहती है कि समीकरण एक से समीकरण तीन बनाओ, तो समीकरण एक उठाओ, यानी प्रतिस्थापन विधि में आपको शुरुआत करनी है समीकरण एक से। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया समीकरण एक से। अब समीकरण एक पूरा लिख लेते हैं जो कि है x माइनस सात वाई बराबर माइनस का बयालीस। ये हो गया अपना समीकरण नंबर एक। अब इसमें से x का मान निकालना है तो y वाला पद जो होता है ना, उसका पक्षांतर कर लेते हैं। तो x तो इसी तरफ रहेगा, लेकिन ये जो माइनस का सात वाई है इसे हम नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि हमें इसका पक्षांतर करना है।
तो फिर क्या मिलेगा, बराबर, तो बराबर लगा दिया। फिर है माइनस का बयालीस, तो माइनस का बयालीस लिख दिया। और ये जो बाई वाला पद हमने लिखा नहीं था, अब पक्षांतर होके इस तरफ आ गया, तो माइनस का था तो प्लस का सात बाई हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखो x के साथ में अगर कोई संख्या होती तो गुणा वाली संख्या बटे में लेके आते, लेकिन यहाँ पे तो कुछ है नहीं, तो अब x अकेला भी हो गया। तो जब x अकेला हो जाए, मैंने आपको बताया था, तभी आपको समीकरण तीन बना देना है। ये देखो, ये बना दिया समीकरण तीन। अब जो x का मान आया है माइनस बयालीस प्लस सात वाई, जो x का मान आया है वो समीकरण दो में रखेंगे। तो यहां लिखेंगे कि x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, तो हमने लिखा कि x का मान समीकरण दो में रखने पर। ठीक है, तो जब x समीकरण तीन बन जाता है तो जो भी x का मान आता है वो हमेशा समीकरण दो में ही रखते हैं। तो ये प्रतिस्थापन विधि का रूल होता है, तो रख देते हैं। तो ये है समीकरण दो, x लिखा है ना, तो x की जगह पे हम लिखेंगे माइनस बयालीस प्लस सात वाई। तो हमने लिखा कि माइनस बयालीस और प्लस कितना हो गया, सात वाई। ये पूरा जो x लिखा है ना, इसकी जगह पे ये पूरा मान रख देना है। उसके बाद जो कुछ भी समीकरण में लिखा है वो पूरा हम ज्यों का त्यों लिखेंगे, यानी कि माइनस का तीन वाई और बराबर में आ जाएगा छः। क्लियर हुआ कि नहीं? अब बाई बाई एक तरफ कर लेंगे और संख्या संख्या एक तरफ कर लेंगे। तो अगले पेज से स्टार्ट करेंगे, तो पिछला स्टेप हम वापस से लिख लेते हैं। तो ये देखिए, अब बाई बाई एक तरफ करना है, मतलब प्लस का सात वाई और माइनस का तीन वाई हमने पहले लिख लिया, और ये जो माइनस का बयालीस है इसको नहीं लिखा। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि हम बराबर के इस तरफ छः तो पहले से ही लिखा था, और ये जो माइनस का बयालीस है इसका पक्षांतर कर दिया इस तरफ, तो ये प्लस का बयालीस हो जाएगा। अब सात बाई में से तीन बाई को घटा दिया तो चार बाई मिल गया, बराबर है तो बराबर लगा दिया, और बयालीस और छः जोड़ा तो अड़तालीस हो गया, तो हमने यहाँ पे अड़तालीस लिख लिया। अब बाई बराबर अड़तालीस बटे चार हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि जो गुणा वाली संख्या है ना वो बटे में आ गई। अब चार से ये कट रहा है, चार एकम चार और चार दूनी आठ, तो जो बाई का मान है वो कितना आ गया, बारह आ गया। तो ये हमने लिख दिया कि बाई का मान कितना आ गया, बारह आ गया। अब जो बाई का मान है वो वापस हम कहाँ रख सकते हैं, तो बाई का मान वापस हम इस समीकरण तीन में रखेंगे जो हमने यहाँ पे बनाया था। ये देखिए, ये है ना समीकरण तीन, यहाँ पे बाई का मान रखेंगे तो x का मान मिल जाएगा। ठीक है, क्लियर है ना। तो बाई का मान अब हम रख लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमने बाई का मान प्राप्त किया है लिखेंगे बाई का मान कहाँ रखने पे, समीकरण तीन में रखने पर, तो समीकरण तीन में रखने पर, तो चलिए रख लेते हैं। तो x बराबर होगा माइनस बयालीस प्लस सात, ठीक है, और y की जगह पे हमने रख लिया बारह। ये था समीकरण तीन। मैं आपको दिखा देता हूँ, माइनस बयालीस प्लस सात और y की जगह पे हमने क्या रख दिया, बारह रख दिया। अब इसके बाद x बराबर माइनस बयालीस प्लस बारह सत्ते, अब हमें क्या करना है, सात का गुणा बारह में करना है, तो सात दूनी चौदह, बारह सत्ते चौरासी। अब चौरासी में से बयालीस घटा देना है, तो देखो चार में से दो जाएंगे तो बचेंगे दो, और आठ में से चार जाएंगे तो बचेंगे चार, यानी बयालीस ही बचेंगे, वो भी प्लस के। अब देखो हमने आफ्ताब की जो वर्तमान आयु है वो कितनी मानी हुई थी, ये देखो आफ्ताब की जो वर्तमान आयु है वो एक्स वर्ष मानी थी, तो x का मान लेकिन कितना आया है, x का मान तो बयालीस आया है, तो हम लिखेंगे अतः आफ्ताब की वर्तमान आयु, आफ्ताब की वर्तमान आयु कितनी होगी, आपको बताना है। आफ्ताब की वर्तमान आयु बराबर हो जाएगी बयालीस वर्ष, और इसके बाद उसकी पुत्री की आयु बाई मानी थी तो वो बारह वर्ष है, तो लिखेंगे उसकी पुत्री की वर्तमान आयु, उसकी पुत्री की वर्तमान आयु जो होगी वो कितनी होगी, बारह वर्ष। अब इस हिसाब से क्या सवाल में सही दिया गया था, क्या दिया गया था कि सात साल पूर्व यानी सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। तो इस हिसाब से अगर आफ्ताब और पुत्री लिखें तो आफ्ताब की तो आयु है कितनी, बयालीस वर्ष, और उसकी पुत्री बारह। तो जैसे इसमें सात साल पहले जाएंगे तो बयालीस में से सात घटा दो तो कितने बचे, तो यहाँ पे तो बचेगा पैंतीस, तो पैंतीस बचेगा सात साल पहले, ठीक है। और सात साल पहले यहाँ पे चले जाओ तो पांच बचेगा, तो पौने सात पैंतीस, यानी कि सही उसने बोला था कि मैं तुमसे सात गुनी आयु का होऊंगा, कि अगर मैं तुम्हारी आयु में अगर सात का गुणा होगा तभी मैं प्राप्त हो पाऊंगा मेरी आयु के बराबर। तो सही बोला था पहला स्टेटमेंट। दूसरा उसने कहा था कि तीन वर्ष बाद, यानी बयालीस में तीन जोड़ो तो कितने हो गए पैंतालीस, तो इसमें भी तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बारह और तीन पंद्रह। तो तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। तो सही बात है, पंद्रह तिया पैंतालीस होते हैं, यानी कि इसमें अगर तीन का गुणा कर दें तो ही पैंतालीस होगा। ये भी उसने करेक्ट बात बोली थी। तो इस प्रकार से सवाल बनाया गया था जिसका आंसर हमने ढूंढ लिया। तो अब आपको अच्छे से अपने नोटबुक में नोट करना है और इसी तरीके से इसका सॉल्यूशन प्रैक्टिस करना है। तो नोट कर लीजिए।
इसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है, फिर इसके बाद यहाँ पे, फिर यहाँ पे लिख लीजिए और इसके बाद यहाँ पे। तो ये हो गया उदाहरण पाँच। अगर समझ में आ गया है तो बताइएगा, ठीक है, और एक दो बार प्रैक्टिस जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। प्लेलिस्ट चेक कर लेना, यहाँ पे दिख रही होगी, ठीक है। Thank you.